नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे इस YouTube चैनल में जिसका नाम है SV CLASS. और आज हम आपको माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के बारे में बताने जा रहे हैं कि उसके जितने भी फंक्शंस हैं हम सिर्फ उन्हीं के बारे में इस लेक्चर में या इस प्लेलिस्ट में बात करेंगे। तो आइए सबसे पहले हम सीख लें कि कैसे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को ओपन किया जाता है। तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को ओपन करने से पहले आपको अपने अपने माउस से राइट बटन क्लिक करना होगा और न्यू ऑप्शन पे जाना होगा। न्यू ऑप्शन पे जाने के बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड डॉक्यूमेंट। ठीक है दोस्तों, हमने क्लिक कर दिया। आइए इसे ओपन कर लेते हैं। हमने इसे ओपन किया। अच्छा, मैंने कुछ पहले से ही कॉपी कर रखा है, मैं उसे पेस्ट कर लेता हूँ। ये देखिए दोस्तों, मैंने कोई रिज्यूम कॉपी कर रखा था, मैंने उसे पेस्ट कर दिया। तो इस लेक्चर में मैं सबसे पहले आज आपको बताने जा रहा हूँ कि कट, कॉपी, पेस्ट और फॉर्मेट पेंटर कैसे यूज़ करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो चलिए सबसे पहले कट करना सीखें, फिर कॉपी करना सीखेंगे। ठीक है दोस्तों, तो आइए हम पहले कुछ, जैसे मान लीजिए ये तीन लाइनें हमें कॉपी करनी है। ठीक है दोस्तों, तो आपको कॉपी करनी है तो सबसे पहले मैं आपको माउस की हेल्प से कॉपी कैसे करेंगे उसमें दो तरीके हैं, वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले तो ये आपका जो रिबन्स के अंदर, जो ग्रुप्स के अंदर जो कॉपी और पेस्ट दिया गया है, तो आइए कॉपी और पेस्ट करना सीखते हैं। तो हमने ये लीजिए, इसे यहाँ से कॉपी कर लेंगे। हमने कॉपी कर लिया। अच्छा, नीचे आ जाइए, जिधर भी आपको पेस्ट करना है अपना कर्सर क्लिक करें। मान लीजिए थोड़ा और नीचे हमें पेस्ट करना है तो यहाँ हमने क्लिक कर दिया एंटर दबा के। अच्छा, अब इसके बाद आपको क्या करना है, जो आपने कॉपी किया वो यहाँ पेस्ट करना है आपको। मान लीजिए आपका कर्सर यहाँ ब्लिंक कर रहा है, ये देखिए। ठीक है, तो यहाँ हम पेस्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। ये देखिए दोस्तों, आपने जो भी कॉपी किया था वो पेस्ट हो गया। ठीक है, अच्छा, अब आप चाहते हैं कि मुझे कट और पेस्ट कैसे करें। कट और पेस्ट करने के लिए आपको सबसे पहले जाना होगा, जो भी आपको कट करना है। फॉर एग्जांपल आपको ये इतना डाटा कट करना है यहाँ से और उस जगह पर पेस्ट, नीचे की जगह पर पेस्ट करना है। तो यहाँ से हमने एक कट का बटन दिया हुआ है, इस पर लिखा हुआ है remove the selection and put it on the clipboard so you can paste it somewhere else. कहीं भी आप पेस्ट कर सकते हैं इसको। तो हमने ये कट कर लिया, ये देखिए यहाँ से ये गायब हो गया। अब आप नीचे आइए, नीचे आने के बाद मान लीजिए आपको ये यहाँ पर पेस्ट करना है। ठीक है दोस्तों, तो आप इस पेस्ट के बटन पर इधर क्लिक नहीं करना है दोस्तों, इधर बहुत सारे पेस्ट के ऑप्शन हैं, आपको यहाँ पर क्लिक करना है ऊपर। तो ये आपने क्लिक कर दिया। ठीक है, चलिए तो शायद ये आपको समझ में आ गया हो। अब मैं माउस की मदद से बताता हूँ कैसे करते हैं। अब मान लीजिए इसी डाटा को आपको कॉपी करना है और पेस्ट करना है, तो हम माउस की मदद से राइट का बटन दबाएंगे। सेलेक्ट करने के बाद ये लीजिए हमने राइट का बटन दबाया, इसे कॉपी पे क्लिक किया। अब जिधर भी आपको पेस्ट करना है उधर जाइए। मान लीजिए आपको यहाँ पेस्ट करना है तो यहाँ माउस का राइट बटन क्लिक करेंगे और पेस्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। ये देखिए दोस्तों पेस्ट हो गया। अच्छा चलिए आगे चलते हैं। अब माउस की हेल्प से ही कट कैसे करें किसी भी डाटा को। मान लीजिए ये डाटा हमें यहाँ से कट करना है और ऊपर कहीं पेस्ट करना है, तो ये देखिए हमने इसे कट किया यहाँ से, और ये डाटा क्योंकि हमने यहाँ से निकाला था तो यहाँ हम इसको पेस्ट कर देंगे। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ राइट बटन क्लिक किया माउस का और ये पेस्ट पे क्लिक कर दिया। ये देखिए दोस्तों हमारी कंपनी प्रोफाइल जो हमने नीचे से कॉपी किया था, कट किया था सॉरी, वो वहाँ से कट हो गया है और ऊपर पेस्ट हो गया है। अच्छा दोस्तों, तो मेरे को लगता है आपको ये समझ में आ गया होगा। और तीसरा जो ऑप्शन है वो आप अपने कीबोर्ड की हेल्प से कर सकते हैं। कीबोर्ड की हेल्प से कैसे करना है, अगर आपको कट करना है तो कट के लिए शॉर्टकट होता है। अगर आपको कट करना है तो कट के लिए शॉर्टकट है C T C T R L plus X. पहले आपको कट करना है तो C T R L plus X दबाना होगा और उसके बाद जिधर भी पेस्ट करना है वहाँ लिखना है, वहाँ दबाना है C T R L plus C V, sorry V से होता है पेस्ट। अच्छा, अगर आपको कॉपी करना है कुछ भी तो कॉपी करना है तो C T R L plus आप दबाएंगे, क्या दबाना है आपको, C, C T R L plus C से कॉपी करेंगे। पेस्ट के लिए C T R L plus V और कट के लिए C T R L plus X. तो आइए हम करके देख लें इसे। जैसे हमने मान लीजिए ये लाइन सेलेक्ट कर ली, ये लाइन हमें नीचे चाहिए, तो अब मैंने ये डाटा सेलेक्ट कर लिया है, कंट्रोल सी से मैं कॉपी करूँगा। ठीक है दोस्तों, और मान लीजिए यहाँ मुझे ये पेस्ट करना है तो मैं दबाऊंगा कंट्रोल we. अगर मुझे यही डाटा यहाँ से कट करके नीचे पेस्ट करना होता तो मैंने इस सारे डाटा को सेलेक्ट कर लिया, कंट्रोल सी से होगा कॉपी, और ये देखिए कंट्रोल we दबाऊंगा तो पेस्ट। सॉरी मैं आपको कट का ऑप्शन बताया था, मैंने कॉपी का ऑप्शन बता दिया। चलिए मैं कट करके दिखाता हूँ। जैसे ये डाटा है, आपको इसे कट करना है तो यहाँ पर लिखा हुआ है कट के लिए कंट्रोल प्लस एक्स, तो कंट्रोल प्लस एक्स दबा दीजिए। देखिए जैसे एक्स दबाएंगे वो कट हो जाएगा डाटा, और यहाँ कंट्रोल प्लस we दबा दीजिए। ये देखिए दोस्तों ये आपका डाटा यहाँ पर आ गया। अच्छा दोस्तों, कभी चलिए ठीक है दोस्तों, आपको अगर हमारे वीडियो अच्छे लगते हैं तो please like and subscribe our video. Thank you very much for watching our video.